बस्तर जिले में काजू प्रसंसकरण केंद्र ने आदिवासी महिलाओं के जीवन की तकदीर और तस्वीर दोनों बदल दी है महिलाएं स्वसाहता समु के माध्यम से अब अपनी आर्थिक स्थिके साथ ही दैनिक जीवन शैली में भी बदला अवला रही है लॉकडाउन और कोरोना संक्रमन के बीच काजू आदिवासियों की आयका एक प्रमुख साधन बन कर उपरा है बकावंड के काजू प्रसंसकरन केंद्र को संचालित कर रही स्वसाहता समु की अध्यक्ष पदमीनी बगेल ने बताया है कि काजू परियोजना से महिलाओं के रहनसान का अंदास बहतर हुआ है साथ ही बच्चों की पढ़ाई भी अब अच्छे तरीके से हो पा रही है काजू प्रसंसकरन केंद्र के प्रभारी 50 रेंजर रोशनलाल बंजारे ने बताया कि साल बस्तर में वंधन योजना के माध्यम से खरीब 5000 क्विंटल काजू का उत्पादन हुआ है साथी राएगर जिले से भी 1000 क्विंटल काजू प्रसंसकरन के लिए बस्तर भेजा गया है सदस्य है जो यहां कंटिन्यू साल भर काम करते हैं इस साल बंधन योजना के तहत यहां पर हमको पूरे बस्तर डिविजन से 15 समीतिया है वहां से जो है 5000 कुंटल का काजू खरीदी करके हमारे गुदाम में आया हुआ है साल भर के अंदर में फड़ाई करके उसको देने का है तो यहां पर महिलाएं जो हैं कंटिन्यू लगातर आती हैं खेती काम करते हैं और खेती काम के बाद जो भी समय बसता है उसमें ए लोग कंटिन्यू आ करके यहां पर काम करते हैं और इस बारे में बस्तर के मुख्य वन संगरक्षक महमत शाहिद ने दूरदर्शन समाचार से बाचीत में बताया कि राज्य लगु वनोपच संग ने यूरोपियन कमिशन की योजना के तहत साल 2013 में इस काजू प्रसंसकरन योजना को स्विक्रिती दी थी उन्होंने बताया कि काजू का समर्थन मूल्य 100 रुपए प्रतिकिलो तै किया जाने से बस्तर के काजू संग्राहकों को अब अच्छी खेमतें मिलने लगी है के माध्यम से वनिभाग के द्वारा इसका संग्राहन कराए गया और लगबग पांच हजार कुंटल काजू का संग्राहन हुआ काजू का यहां पर प्रसंसकल कारी भी वकावन में किया जा रहा है जिससे लगबग डेल करोर मजदूरी लोगों को दिया जाएगा और 450 महलाएं इसमें लाबान में तोंगी गोर्दलबे की बस्तर में अब हर साल पांच से दस हजार कुंटल काजू का उत्पादन किया जा रहा है